हेलो एवरीवन, जय Hind, welcome you all to mission competition. मैं राहुल आप सभी का स्वागत करता हूं। सो देखिए, अब तक के हिस्ट्री का बिहार कांस्टेबल और bihar police भर्ती के हिस्ट्री का सबसे बड़ा वैकेंसी आपके सामने आ चुका है। इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे पदों पर यह वैकेंसी आई है। इस वीडियो के अंदर में आपका एज कितना से कितना तक होना चाहिए, आप कितना पढ़ाई किए हों, पैसा कितना लगेगा फॉर्म भरते हुए, साथ ही साथ किन किन पदों पे किन किन कितने कितने सीटों की बहाली आई है, सब कुछ डिटेल में बात करेंगे। बहुत बड़ी खुशखबरी है जो आप लोग वेट कर रहे थे। बहुत आप लोग का मैसेज भी आ रहा था, कमेंट भी आ रहा था कि सिपाही भर्ती यानी कांस्टेबल वाला कब तक आ जाएगा। मैंने आपको बताया था जून के महीने में आपको फर्स्ट टू सेकेंड वीक तक में आपको देखने मिल जाएगा। बिल्कुल आ चुका है। लाखों छात्रों का इंतजार यहाँ पे कंप्लीट हो गया है। बारहवीं लेवल पे ये परीक्षा है। अगर आपने अभी भी बारहवीं पास किया है और आप एक सरकारी नौकरी का सपना देख रहे हैं कि हम पहले एक सरकारी नौकरी लेके अपना लाइफ सिक्योर कर लें, माता पिता का टेंशन कम कर दे, तो आपके लिए सबसे बेहतरीन ये जॉब है। एकदम ऑफिशियल नोटिस आ चुका है। डिटेल में बिल्कुल इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे। वीडियो में आखिर तक आखिरी तक बने रहिएगा। वीडियो को ज़्यादा ज़्यादा शेयर ज़रूर करिएगा। तो चलिए, इसमें क्या क्या सारा प्रोसीजर है हम लोग देखते हैं इस चीज़ों को, ठीक है। इसके लिए पहले हम लोग आ जाते हैं इधर। यस, चलिए इस ऑफिशियल नोटिस के ऊपर हम लोग आ जाते हैं। तो ये रहा हमारा ऑफिशियल नोटिस, इसको मैंने आपके लिए कर लिया है जूम। चलिए भाई, यहाँ पे देखिएगा इस ऑफिशियल नोटिस में क्या बोला जा रहा है। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि देखिए ये जो ऑफिशियल नोटिस मैंने यहाँ पे हाईलाइट भी किया हुआ है। पहले देखिए यहाँ जो मानदेय है, यहाँ पे देखिए इक्कीस हज़ार सात सौ से लेके उनहत्तर हज़ार एक सौ तक आपको सैलरी यहाँ प्राप्त होगी। रिक्तियों की संख्या देखिए इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे यहाँ पे साफ साफ आपके लिए दिया गया है। दूसरी बात आपको यहाँ देखिएगा, आपके जो काम की बात है कि बीस तारीख से यानी कि बीस जून से इसका जो है फॉर्म फिल होना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। जून बीस से स्टार्ट ये हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट महत्वपूर्ण ये जानकारी आपके लिए। पैसा जो सैलरी वगैरह रहेगा यहाँ पे आपको दिया गया है कि इक्कीस हज़ार सात सौ से लेके उनहत्तर हज़ार एक सौ तक की आपकी रहेगी। इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे पदों की रिक्तियाँ हैं। बीस तारीख से फॉर्म भरना स्टार्ट हो जाएगा। अब सबसे पहले पोस्ट कैसे कैसे कहाँ कहाँ है वो हम लोग देख लेते हैं, उसके बाद आपको हम सब कुछ दिखाएंगे। एकदम आपके लिए हर एक चीज़ हम हाईलाइट करके रखे हैं, आपको कोई चिंता तकलीफ करने की बात नहीं है। अच्छे से सब कुछ दिखाएंगे, समझाएंगे आपको, ठीक है। अभी सबसे पहले देखिएगा यहाँ पे बिल्कुल कोटि वाइज आपको दे रखा है कैसे कैसे सीट आपको दिया गया है। जनरल कैटेगरी का जो यहाँ पे सीट है देखिए आठ हज़ार पाँच सौ छप्पन सीटों पे जनरल कैटेगरी का वैकेंसी यहाँ पे निकली है। आर्थिक रूप से जो कमज़ोर है यानी कि ईबीसी जो यहाँ पे बोला जाता है, यानी ठीक है इकोनॉमिकली वीकर क्लास ईडब्ल्यूसी, ठीक है, इक्कीस हज़ार चालीस सी, एक, माफ़ कीजिएगा, इक्कीस सौ चालीस सीट है उनकी। अनुसूचित जाति एसटी की यहाँ पे देखिएगा चौंतीस सौ सीट है, एससी की यहाँ पे दो सौ अट्ठाईस सीटें हैं, अत्यंत पिछड़ा वर्ग अड़तीस सौ बयालीस सीटें हैं। अब यहाँ पे नीचे देखिए पिछड़ा वर्ग छप्पन, इसमें जो है छप्पन ट्रांसजेंडर भी इसमें इंक्लूडेड हैं, यानी कि इसमें पच्चीस सौ सत्तर में छप्पन ट्रांसजेंडर का इसमें ऐड करके पिछड़ा वर्ग की बात की गई है, पच्चीस सौ सत्तर है। और पिछड़े वर्गों की महिला के लिए छः सौ पचपन है। कुल मिला के देखिए इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे पदों पे टोटल यहाँ पे वैकेंसी निकली है। अच्छा, यहाँ पे सबसे इम्पॉर्टेंट बात है, देखिए Fees कितना लगेगा, पैसा कितना लगेगा, है ना। आप लोग ये भी सोच रहे होंगे, जानने योग्य बात है और जाहिर सी बात है, हम लोग तो कोई पैसे वाले घर से आते नहीं हैं कि हम लोग को जो है इसकी चिंता रहेगी नहीं। देखिएगा यहाँ पे तो बिहार राज्य के मूल निवासी जो कि अत्यंत पिछड़ा वर्ग, पिछड़ा अत्यंत पिछड़ा वर्ग, पिछड़ा वर्ग आर्थिक रूप से कमज़ोर एवं अनारक्षित, यानी सामान्य जनरल की बात हो रही है। इसमें किसी भी वर्ग से आप अगर हैं, अगर आप मर्द हैं, पुरुष हैं, तो आपको जनरल के तरह ही ट्रीट किया जाएगा। या आप राज्य के बाहर के अभ्यर्थी हैं, चाहे आप महिला हो या पुरुष हो, अगर राज्य के बाहर के हो आप, चाहे महिला हो पुरुष हो, और बिहार राज्य के भी अगर हो, चाहे किसी भी कैटेगरी से हो, मतलब नहीं है, अगर आप पुरुष हो आपको छः सौ पचहत्तर रुपया देना पड़ेगा Fees के तौर पे। कितना लगेगा? छः सौ पचहत्तर रुपया। अब बिहार राज्य के मूल निवासी अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, राज्य में मूल निवासी सभी वर्ग कोटि की महिला अभ्यर्थी एवं थर्ड जेंडर अभ्यर्थियों के लिए ऑनलाइन जो आवेदन है इसका भी बात किया गया है। ये एक सौ अस्सी रुपया आपसे मांगा जा रहा है। कितना? एक सौ अस्सी रुपया आपका लगेगा, ध्यान रखिएगा इस बात। चलिए, तो ये तो हमारी बातें हो गई। Fees कितना लगेगा? छः सौ पचहत्तर। आप पुरुष हैं बिहार राज्य के, अगर ओबीसी जनरल एससी एसटी कुछ भी है आपको छः सौ पचहत्तर देना है। बिहार राज्य के बाहर है, महिला मर्द कोई भी हो, कोई मतलब का नहीं है, छः सौ पचहत्तर देना है। बिहार राज्य के अगर महिला है, एस सी एस टी जाति जनजाति थर्ड जेंडर, आपको एक सौ अस्सी रुपये देना है। यहाँ पे ये सारी बातें हैं। बाकी कैसे कैसे जो है पेमेंट करना है, ऑनलाइन पेमेंट मोड रहेगा, क्या क्या है सारा यहाँ पे सिस्टम तामझाम रहेगा, आप लोग देख लीजिएगा। आगे हम लोग जो महत्वपूर्ण बातें हैं उसकी हम लोग बात कर लेते हैं। देखिएगा क्वालिफिकेशन, Syllabus क्या क्या रहेगा, है ना। ये पहले हम लोग यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे क्या बोल रहा है आपका जो शारीरिक जो दक्षता होगा, शारीरिक दक्षता क्या होनी चाहिए पहले वो देख लीजिए, ठीक है। तो देखिए शारीरिक योग्यता दक्षता की बात करें, परीक्षा योग्यता दक्षता के बाद की बात है, सौ अंकों का होगा ये। अब यहाँ पे एक चीज़ और भी ध्यान रखिएगा कि लिखित परीक्षा में 30 प्रतिशत से कम अंक प्राप्त करने वाले अभ्यर्थी शारीरिक दक्षता परीक्षा के लिए असफल घोषित किए जाएंगे, है ना, सबसे महत्वपूर्ण बात है। और यहाँ पे हम आपके लिए कुछ और भी चीज़ें यहाँ पे हाईलाइट किए हुए हैं जो देखिएगा, ठीक है।
हाँ देखिएगा यहाँ पे लिखित परीक्षा अंतिम मेधा सूची का आधार नहीं होगी। लिखित परीक्षा केवल शारीरिक दक्षता माप परीक्षा के लिए अर्हत होगा, यानी कि जो आपका रिटन एग्जाम है वो केवल क्वालिफाइंग है, आपका जो मेरिट बनेगा वो आपके फिजिकल के ऊपर ही मेरिट बनेगा, ध्यान रखिएगा, फिजिकल के ऊपर ही मेरिट बनेगा। अब बात करते हैं फिजिकल में क्या-क्या Eligibility है। तो सिपाही पद के लिए आवेदन जो पात्रता है, पहले पात्रता देख लीजिए। तो भारतीय होना चाहिए, ये तो कंपलसरी है, इसमें कोई समझौता नहीं होगा, ठीक है, इसमें कोई समझौता नहीं होगा, आप भारतीय होने ही चाहिए, ठीक है। सिपाही पद के लिए शैक्षणिक अर्हताएं जो है दिनांक एक आठ दो हज़ार बाईस तक, यानी कि एक अगस्त की बात हो रही है, एक अगस्त 2022 तक आप टेन प्लस टू यानी कि बारहवीं पास होने चाहिए। बिहार राज्य सरकार के मदरसा बोर्ड द्वारा निर्गत मौलवी प्रमाण पत्र अथवा बिहार राज्य के संस्कृत बोर्ड द्वारा निर्गत शास्त्रीय अंग्रेजी सहित अथवा आचार्य अंग्रेजी रहित प्रमाण पत्र अथवा राज्य सरकार द्वारा मान्य प्राप्त अन्य समकक्ष शैक्षणिक अर्हताएँ होंगी। यहाँ पे साफ साफ बोल दिया है कि मतलब बारहवीं लेवल का जो भी आपके पास अगर डिग्री है वो राज्य सरकार या तो केंद्र सरकार द्वारा अगर सर्टिफाइड है वो मान्य होगा, ठीक है। अब यहाँ देखिए मैट्रिक अथवा समकक्ष प्रमाण पत्र बोल रहा है कि अभ्यर्थियों का जो उम्र है वो एक आठ यानी एक अगस्त 2022 के अनुसार जो है मैट्रिक अथवा उसके बराबर का अगर कोई प्रमाण पत्र है उसके अनुसार जो है, है ना, मिनिमम एज की अगर बात करें, देखिए समान अनारक्षित वर्ग पुरुष एवं महिलाओं के लिए न्यूनतम उम्र यहाँ पे 18 इयर्स बोली गई है, मैक्सिमम 25 बोला गया है। ये जनरल वालों के लिए एज है, ध्यान रखिएगा, जनरल वालों के लिए 18 और 25। पिछड़ा वर्ग कोटि एवं अत्यंत पिछड़ा वर्ग कोटि के पुरुषों के लिए जो है 18 और 27 है, है ना, यानी मिनिमम 27 है और माफ़ कीजिए मिनिमम 18 मैक्सिमम 27 है। पिछड़ा वर्ग अत्यंत पिछड़ा वर्ग की कोटि की महिलाओं के लिए न्यूनतम देखिए 18 है और मैक्सिमम 28 है, ठीक है। अनुसूचित जाति जनजाति के लिए मिनिमम 18 और मैक्सिमम 30 वर्ष रखा गया है। और यहाँ देखिए सभी कोटि रिजर्व की बात हो रही है, सारे रिजर्व कोटि वालों के लिए बिहार प्रशिक्षित एवं बिहार में नामांकित गृह रक्षकों को निर्धारित विहित अधिकतम उम्र सीमा में 5 वर्ष की छूट दी जाएगी, ठीक है ना, इस बात का ध्यान रखिएगा। अब देखिए अभ्यर्थियों के लिए जो शारीरिक मापदंड की बात करी गई है, आपका जो हाइट है, ऊंचाई, सीना और वजन के लिए कोई अंक नहीं यहाँ पे दिया जाएगा, लेकिन उसका क्वालिफाई करना आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। लेकिन विहित अर्हताएं पूरी नहीं करने वाले अभ्यर्थी असफल घोषित किए जाएंगे, यानी कि जो मिनिमम हाइट, चेस्ट, ये सब जो आपसे मांगा जाएगा, जो मिनिमम जो बोला जाएगा उतना आपका अगर नहीं रहेगा तो आप डिस्क्वालीफाई हो जाइएगा, उतना आपका होना जरूरी है। अनारक्षित यानी जनरल वर्गों के लिए पुरुषों के लिए जो न्यूनतम हाइट है वो 165 सेंटीमीटर होनी चाहिए, अत्यंत पिछड़ा वर्ग पुरुषों के लिए 160 होना चाहिए और अनुसूचित जनजाति जाति के लिए 160 होना चाहिए। सभी वर्गों की महिलाओं के लिए 155, ये फीमेल्स के लिए यूनिवर्सल है, ठीक है, दरोगा वाले में भी इतना ही मांगता है, फीमेल्स के लिए ये यूनिवर्सल है।
अभी देखिए, सीना सिर्फ पुरुषों के लिए बात कर रहा है, महिलाओं की बात नहीं है। बिना फुलाए हुए इक्यासी सेंटीमीटर होना चाहिए और फुला के छियासी सेंटीमीटर होना चाहिए मिनिमम में, ठीक है, फुलाने के बाद और बिना फुलाए। अब यहाँ पे देखिए, सीना फुलाने के बाद सीना की माप में कम से कम पाँच सेंटीमीटर का अंतर होना कंपलसरी है। पाँच सेंटीमीटर का फ़र्क नहीं होगा तो डिस्क्वालीफाई हो जाएगा। अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए इक्यासी छियासी उतना ही है। अनुसूचित जाति जनजाति के लिए उन्यासी चौरासी, ठीक है। और यहाँ पे महिला अभ्यर्थियों के लिए सीना की मापी नहीं होगी, फीमेल्स के लिए कोई सीना की मापी नहीं है। वजन सभी वर्गों की महिलाएं उम्मीदवारों अभ्यर्थियों के लिए न्यूनतम अड़तालीस मांगा गया है, ठीक है, मिनिमम महिलाओं के लिए। और किन्नर जो कि ट्रांसजेंडर होते हैं अभ्यर्थियों के लिए शारीरिक मापदंड तथा शारीरिक दक्षता परीक्षा का मापदंड महिला अभ्यर्थियों के समान ही होगा। जो कि थर्ड जेंडर है उनका जो मापदंड होगा शारीरिक का वो फीमेल्स के जैसे ही होगा। नियुक्ति प्रक्रिया कैसे है, तो देखिए प्रथम चरण में लिखित परीक्षा होगा। आवेदन पत्र के संग्रह उपरांत आवेदन पत्र की सिवांच की जाएगी, यानी जांच होगी, और अभ्यर्थियों के आवेदन पत्र सही पाए जाएं तो उनके लिए लिखित परीक्षा का आयोजन किया जाएगा। लिखित परीक्षा का स्तर बिहार विद्यालय की परीक्षा समिति के दसवीं का जो परीक्षा होता है उसके बराबर का होगा, उसके लेवल का होगा। लिखित परीक्षा सौ नंबर का होगा, ध्यान रखिएगा। दो घंटे का प्रश्न पत्र होगा, सौ प्रश्न होंगे जिसमें से प्रत्येक सही उत्तर के लिए एक अंक दिए जाएंगे, ठीक है। ओ एम आर बेस्ड यहाँ पे होगा, यानी कि पेन पेपर मोड का पेपर होगा, O M R based exam होगा, ध्यान रखिएगा, ठीक है। अब यहाँ पे मैंने आपको बता ही दिया कि जो लिखित परीक्षा है वो आपका मेरिट इस पे नहीं बनेगा, आपका मेरिट फिजिकल पे बनेगा। लिखित परीक्षा अंतिम मेधा सूची का आधार नहीं होगी, लिखित परीक्षा केवल शारीरिक योग्यता परीक्षा में क्वालिफाइंग होगी, है ना, ध्यान रखिएगा। अब यहाँ पे आ जाइए, देखिए दौड़ अधिकतम जो है पचास अंक का होगा, दौड़ का जो है यहाँ सौ अंकों का एग्जाम होगा आपका, फिजिकल जो है सौ नंबर का रहेगा। अब यहाँ पे बोल रहा है दौड़ पचास अंक का खाली अकेले दौड़ रहेगा। यहाँ पे देखिए एक मील दौड़ना है आपको, ठीक है, यानी कि 1.6 किलोमीटर, यानी कि 1600 मीटर हो गया। यहाँ पे देखिएगा 1600 मीटर का दौड़ करना है आपको 6 मिनट में, तो बहुत तगड़ा आपको प्रैक्टिस करना पड़ेगा रनिंग में, क्योंकि 1600 मीटर 6 मिनट में दौड़ना बच्चों का खेल नहीं है, आपको बहुत तगड़ा रगड़ के प्रैक्टिस करना होगा, बहुत ज़ोरदार करना होगा। पाँच मिनट से अगर कम में अगर आप करते हैं तो पचास अंक पूरा मिल जाएगा, पचास, और पाँच मिनट बीस सेकंड का अगर आप समय लेते हैं छः मिनट में से तो चालीस अंक मिलेगा। अगर पाँच मिनट बीस सेकंड लेते हैं या पाँच मिनट चालीस सेकंड तक का समय लेते हैं तो तीस अंक दिया जाएगा। अगर पाँच मिनट चालीस सेकंड से अधिक और छः मिनट तक का समय लेते हैं तो केवल बीस अंक ही आपको दौड़ में दिया जाएगा। तो ये दौड़ को मापने का प्रॉपर ये क्वालिफाइंग पैरामीटर है आपका। अब देखिए छः मिनट से अधिक समय लेने वाले पुरुष अभ्यर्थी को असफल घोषित कर दिया जाएगा, ठीक है। अब महिलाओं के लिए देखिए इनको एक किलोमीटर ही दौड़ना है पाँच मिनट के अंदर में, और ये अगर चार मिनट से कम में दौड़ जाती हैं, एक मिनट बचा लेती हैं अपना, तो पचास अंक पूरा मिल जाएगा। चार मिनट बीस सेकंड में चालीस अंक, और चार मिनट बीस सेकंड से चार मिनट चालीस सेकंड के बीच में अगर दौड़ती हैं तो तीस तीस अंक, और चार चालीस से पाँच मिनट तक दौड़ती हैं तो खाली बीस अंक मिलेगा। और जो पाँच मिनट में नहीं दौड़ पाई वो असफल घोषित हो जाएंगी। गोला फेंक देखिए ये पच्चीस नंबर का ये होगा।
सभी कोटि के पुरुषों के लिए 16 पाउंड का गोला फेंकना होगा, न्यूनतम 16 फीट तक ये जो डिस्टेंस आपको फेंकना है, ठीक है। 16 फीट से 17 फीट तक 9 अंक दिया जाएगा और 17 फीट से 18 फीट तक 13 अंक, 18 से 19 में 17 अंक और 19 फीट से 20 फीट तक में 21 अंक और 20 फीट से ज़्यादा है 25 अंक आपको यहाँ पे दिया जाएगा। महिलाओं के लिए भी सेम है, 12 पाउंड का गोला होगा और न्यूनतम 12 फीट तक फेंकना होगा, है ना। और यहाँ पे यही टोटल क्राइटेरिया आपको दिया गया है कि 12 फीट से 13 फीट तक फेंकेंगे 9 अंक और 13 से 14 में 13 अंक, 14 से 15 फीट तक में 17 अंक और 15 से 16 फीट में 21 अंक और 16 फीट से ज़्यादा में 25 अंक आपको दिया जाएगा, है ना। अब यहाँ देखिए अधिकतम जो है हाई जंप की बात हो रही है, हाई जंप में 25 मार्क्स अधिकतम आपको दिया जाएगा हाई जंप में। अब देखिए अगर पुरुष हैं, सभी कोटि के पुरुषों के लिए न्यूनतम 4 फीट की हाइट आपको बोली जा रही है, ठीक है, तो 13 अंक दिया जाएगा। 4 फीट अगर हाइट आप कूदे तो 4 फीट 4 इंच कूद गए 17 अंक, 4 फीट 8 इंच 21 अंक और 5 फीट तक जंप लगा गए तो 25 अंक फुल मार्क्स आपको दिया जाएगा। उसी तरह यहाँ पे महिलाओं के लिए भी है, 3 फीट का इनका हाइट रखा गया है, 3 फीट कूद गई तो 13 अंक, तीन से चार, तीन फीट चार इंच कूद गई 17 अंक और 3 फुट 8 इंच कूद गए 21 अंक और अगर 4 फीट पूरा कूद गई तो 25 अंक इनको फुल मार्क्स दिया जाएगा। तो यही सारा जो है सारा सिस्टम इसमें दिया गया है। आई होप आपको सारी बातें समझ में आ गई हों। कमेंट करके अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है ज़रूर हमको कमेंट करिए, आपको वहाँ पे आंसर दिया जाएगा। और हमारे टेलीग्राम चैनल के ऊपर में इसका पीडीएफ अपलोड कर दिया जाएगा, आप लोग डाउनलोड करके अच्छे से देख सकते हैं, राइट। तो इस वीडियो में बस इतना ही। Till then take care, bye bye, God bless you all.